हे दोस्तों, स्वागत है एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो। आज का वीडियो उन लोगों के लिए है जो लोग आईफोन को फर्स्ट टाइम जो है सेटअप करने वाले हैं। आप में से काफी लोगों ने फ्लिपकार्ट बिग बिलियन डे में आईफोन लिया होगा, फर्स्ट टाइम एंड्रॉइड से जो है आईफोन में शिफ्ट कर रहे हैं। तो आईफोन में जो है सेटअप करने का जो है प्रोसेस अलग होता है एंड्रॉइड के मुकाबले। तो कैसे सेटअप करना है इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। बाकी जिन लोगों को आता है वो लोग जो है वीडियो को स्किप कर सकते हैं। तो सबसे पहले करना है आपको जो है पावर को ऑन करना है। तो यहाँ पर मैं जो है पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करूंगा और यहाँ पर जो एप्पल का लोगो आते ही आपको पावर बटन को छोड़ देना है। थोड़ा सा वेट करना है यहाँ पर, और ये देख पाएंगे यहाँ पर जो है हेलो लिखा हुआ आ गया। उसके बाद देखिएगा नमस्ते लिखा हुआ आएगा। उसके बाद बहुत सारे लैंग्वेज पे यहाँ पर जो है वही सेम चीज लिखा रहेगा, मतलब आपका स्वागत होगा। स्वाइप अप कीजिएगा। स्वाइप अप करने के बाद अब आपको यहाँ पर जो है लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। हिंदी भी यहाँ पर दिया गया है, बट मैं यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर जो है अपनी कंट्री को सिलेक्ट करना है। तो मेरा यहाँ पर जो है कंट्री इंडिया है, तो मैं यहाँ पर जो है इंडिया सिलेक्ट कर लूंगा। तो ये रहा इंडिया, तो मैं यहाँ पर इंडिया सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए थोड़ा सा वेट करना पड़ता है। अब आप देखिएगा यहाँ पर जो है आपको बता रहा है जो आपको क्या क्या यहाँ पर सेटअप करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर जो है आपको बताया जा रहा है जो आपको डिफॉल्ट पे रखना है, मीडियम पे रखना है या फिर लार्ज पे। आइकॉन आपको कैसा रखना है, थोड़ा ब्राइटनेस ज़्यादा लग रहा होगा क्योंकि यहाँ पर अभी ऑटो ब्राइटनेस में है, इसका मैं भी कुछ नहीं कर सकता, तो मैं डिफॉल्ट पे रखना चाहूँगा। आप मीडियम रख सकते हो, लार्ज रख सकते हो। यहाँ पर जो है टेक्स्ट साइज आप देखिए होगा बड़ा हो गया, यहाँ पर मीडियम रखते हैं, यहाँ पर थोड़ा छोटा हो गया, और डिफॉल्ट पे यहाँ पर जो है छोटा है, तो मैं डिफॉल्ट ही रखना चाहूंगा। कंटिन्यू करते हैं। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर आपको देखिए जो है क्विक स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपके यहाँ पर जो है कोई अलग आईफोन है उससे आप यहाँ पर सेटअप वगैरह करना चाहते हो, जैसे कि आप देखिए सेटअप अनदर यहाँ पर जो है, या फिर विदाउट जो है कोई अलग जो है डिवाइस को कनेक्ट किए हुए। तो मैं अभी जो है नॉर्मल सेटअप कर रहा हूँ। मेरे पास जो है आईफोन है, हालांकि मैं वो बाद में कर लूंगा, अभी आपको इस तरीके से दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर सेटअप जो है विदाउट वाले में कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो है कंटिन्यू करेंगे, या फिर यहाँ पर कस्टमाइज सेटिंग्स भी आप कर सकते हो। तो आप चाहो तो कस्टमाइज कर सकते हो, बट मैं कंटिन्यू करने वाला हूँ। उसके बाद अब आपको यहाँ पर जो है सिंपली अपने वाईफाई के साथ जो है फोन को कनेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर जो है फटाफट से कनेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ मैंने कनेक्ट कर लिया है। वैसे आप जो है मैक पीसी से भी इसको कनेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो है कुछ टाइम लगाएगा ये एक्टिवेट होने में। जैसे कि यहाँ पर जो है फर्स्ट टाइम ये फोन एक्टिवेट हो रहा है। आज से जो है इसका वारंटी स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि मैं इसे जो है फर्स्ट टाइम बूट किया। तो ये देख पाएंगे ये जो है एक्टिवेट हो गया है और आज से मेरा जो है इसका वारंटी स्टार्ट हो गया है। आज जो है ट्वेंटी एट्थ है सितंबर और मैं यहाँ पर कंटिन्यू कर दूंगा। तो यहाँ पर जो है कंटिन्यू करते हैं, यहाँ पर सेटअप आईफोन आ जाता है। अब आपको यहाँ पर जो है सेटअप करना है। आप जो है खुद के लिए कर सकते हैं, अपने चाइल्ड और फैमिली के लिए कर सकते हैं। यहाँ पर देखते हैं कि दो ऑप्शन है, तो मैं फिलहाल जो है खुद के लिए कर रहा हूँ, तो मैं खुद के लिए यहाँ पर करूंगा। अब यहाँ पर जो है फेस आईडी देने को बोलेगा, तो मैं अभी जो है फेस आईडी सेटअप कर देता हूँ। यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो है अपना फेस जो है डिटेक्ट करवाना पड़ेगा। तो गेट स्टार्ट पे यहाँ पर जो है आपको क्लिक कर लेना है।
उसके बाद ये आपका जो है फेस डिटेक्ट करेगा, आपको अपना फेस जो है डिटेक्ट करवाना है इससे। इसने जो है सेटअप कर लिया है। अब यहाँ पर जो है आप अगर मास्क पहनते हो या फिर यहाँ पर जो है विदाउट मास्क, तो वो सारा यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर देख पाएंगे आपको मास्क पहन के अगर करना है तो वो भी आप कर सकते हो। यहाँ पर चश्मा पहने हुए हैं तो वो ऑटोमेटिकली कर लेता है, बट मुझे यहाँ पर जो है अभी नहीं करना है, तो डोंट यू यूज मास्क पे मैं जो है क्लिक करूंगा। और ये देखिए इसने जो है फेस आईडी ले लिया फटाक से और आप कंटिन्यू कर देते हैं। अब यहाँ पर आपको बोलेगा जो है पासवर्ड सेट कर लो, तो मैं यहाँ पर अभी सिंपल पासवर्ड जो है जनरली सेट कर लेता हूँ। यहाँ पर जो है आप छह डिजिट या फिर यहाँ पर जो है आप अपने अकॉर्डिंग जो है अल्फाबेट या फिर फोर डिजिट आप कर सकते हो। मैंने फोर डिजिट कर दिया। अब यहाँ पर वन टू थ्री फोर मैं जो है अभी कर रहा हूँ, और आप चाहो तो चेंज पासवर्ड कर सकते हो या फिर यूज एनीवे यहाँ पर कर सकते हो। और उसके बाद दोबारा से मैं जो है पासवर्ड को री एंटर कर देता हूँ और कंटिन्यू कर देता हूँ। उसके बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है, transfer your app and data. यहाँ पर जो है आप ट्रांसफर कर सकते हो ऐप डेटा को, जैसे कि आईक्लाउड से आप बैकअप ले सकते हो या फिर आपके पास कोई अदर जो है आईफोन है उससे बैकअप ले सकते हो। यहाँ पर जो है आप मैक और पीसी से बैकअप ले सकते हो या फिर एंड्रॉइड यहाँ पर डिवाइस है तो उससे भी बैकअप ले सकते हो। जी हाँ, व्हाट्सएप वगैरह सब कुछ बैकअप हो जाएगा। जस्ट आपको इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको ऐप बता देगा, उस ऐप को जो आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर जो है वो ऐप पे जो भी कोड वगैरह रहेगा, यहाँ पर जो क्यूआर कोड से स्कैन करके आपका जो है प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। आपको जो है सिर्फ कनेक्ट कर देना है या फिर सेम वाईफाई से आपको कनेक्ट करके रखना है, पूरा डेटा जो है आपका ट्रांसफर हो जाएगा। फिलहाल मैं यहाँ पर जो है कुछ भी ट्रांसफर नहीं करने वाला हूँ, तो डोंट ट्रांसफर एनीथिंग पे क्लिक करूंगा। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है Apple ID से लॉगिन करना है। अगर आपका Apple ID है तो डेफिनेटली आप यहाँ पर जो है Apple ID देकर लॉगिन कर सकते हो, नहीं है तो यहाँ पर फॉरगॉट पासवर्ड और यहाँ पर जो है डोंट हैव Apple ID, इस पे क्लिक करो। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर जो आप देखो, यहाँ पर जो है फॉरगॉट पासवर्ड हो गया, यहाँ पर क्रिएट जो है फ्री Apple ID हो गया। तो अब मैं यहाँ पर जो है Apple ID क्रिएट करने वाला हूँ, तो मैं सिंपली Apple ID पे क्लिक करूंगा। अब यहाँ पर आपको जो है अपना नाम वगैरह सब कुछ जो है फिलअप करना है, तो फटाफट से मैं यहाँ पर फिलअप करना स्टार्ट करता हूँ। तो जैसे ही आप अपना नाम और यहाँ पर जो है बर्थ डेट देते हैं तो इस तरीके का आपको यहाँ पर Apple ID का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर फोन नंबर देना है या फिर ईमेल एड्रेस आप यहाँ पर जो है सिलेक्ट कर सकते हो। अगर फोन नंबर से करना है तो फोन नंबर से कर सकते हो। मुझे यहाँ पर जो है ईमेल एड्रेस देना है तो मैं यहाँ पर ईमेल एड्रेस सिलेक्ट करूंगा। अब यहाँ पर जो है ईमेल आपको जो है टाइप कर लेना है अपना। मैंने जो है इधर ईमेल टाइप कर दिया है। अगर आपके पास ईमेल नहीं है तो आप यहाँ पर जो है ईमेल क्रिएट कर सकते हो। अब जो है सीधा कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे यहाँ पर जो है आपको पासवर्ड सेट करने को बोलेगा। आप यहाँ पर देख पाएंगे एक बार जो है आपको सेट करना है, फिर यहाँ पर जो है रीटाइप करना है वही सेम पासवर्ड को। तो फटाफट से यहाँ पर पासवर्ड सेट कर लेते हैं। तो इधर मेरा पासवर्ड सेट हो गया, आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे।
और देखिए यहाँ पर जो है पासवर्ड सेट हो गया है। पासवर्ड सेट करने के लिए यहाँ पर जो है हमेशा आपको वीक दिखाएगा, हो सकता है, बट आपको जो है एक जो है कैपिटल लेटर पे देना है, बाकी आप जो है स्मॉल लेटर पे दीजिएगा, उसके बाद एक जो है चिन्ह दे दीजिएगा, उसके बाद जो है नंबर दे दीजिएगा, तो यहाँ पर जो आपका पासवर्ड इजीली जो है सेट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर जो है फोन नंबर से वेरिफिकेशन करने को बोल रहा है, तो अगर आपके पास फोन नंबर है तो वेरिफिकेशन कर लीजिएगा, अदरवाइज यहाँ पर जो है Apple ID आपका नहीं ओपन होगा। तो मैं फोन नंबर से फटाफट से इसको जो है लॉगिन कर लेता हूँ। सो, इधर जैसे ही आप फोन नंबर देते हो आपको मैसेज या फिर कॉल जाएगा, उसके बाद आपको कोड दे देना है। कोड देते ही यहाँ पर जो है देख पाएंगे आपका जो है टर्म्स एंड कंडीशन आ गया। अब आपको जो है सब कुछ एग्री करना है, तब आप आगे बढ़ पाओगे। तो मैंने यहाँ पर जो है सब कुछ एग्री कर दिया है और ये देख पाएंगे अब यहाँ पर जो है साइन इन होने लगा है, हमारा जो है Apple ID क्रिएट हो गया है और अब जो है ये मस्त तरीके से एनिमेशन शो कर रहा है। वाह, काफी कूल लग रहा है। थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, बाकी जब तक ये जो है चल रहा है मैं आपको बता दूं, अगर आप जो है अपने एप्पल डिवाइस चार्जर के लिए जो है इस तरीके का जो है कूल जो है केसेस बाय करना चाहते हैं तो इसका लिंक मिल जाएगा, इसका वीडियो मैंने बना रखा है, देख लीजिएगा, आई पॉइंट पे लिंक मिल जाएगा, जाकर चेक कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो है अपडेट आ गया है। अगर आप ऑटोमेटिकली अपडेट जो है सिलेक्ट करते हो, ये देख पे ओनली डाउनलोड ऑटोमेटिकली और यहाँ पर जो है कंटिन्यू का ऑप्शन है, तो आप अगर ओनली डाउनलोड ऑटोमेटिकली करोगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो भी आईएसओ वाला वर्जन आएगा वो जो है आपका ऑटोमेटिकली अपडेट ले लेगा। तो मैं बोलूंगा यहाँ पर जो ऑटोमेटिकली को आप ऑफ करके रखो, जब भी यहाँ पर जो है आपका अपडेट आए कुछ दिन वेट करो, अगर कोई प्रॉब्लम ना आ रहा हो तब जाके अपडेट करो, वरना यहाँ पर प्रॉब्लम आएगा तो यहाँ पर एक साल तक तो आप जो है सेफ रहोगे, बट एक साल बाद यहाँ पर जो है आपको बड़ा प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। तो मैं अभी फिलहाल जो है कंटिन्यू करूंगा। और लोकेशन वगैरह आप यहाँ पर टर्न ऑन करना है तो कर सकते हो या फिर सेटअप लेटर पे कर सकते हो। तो मैं अभी जो है सब कुछ इसको एक्सेस दूंगा क्योंकि आईफोन ऑब्वियसली सेफ रहता है और यहाँ पर जो है अगर हम सारे कुछ को एक्सेस दे देते हैं तो कोई भी यहाँ पर दिक्कत नहीं होगा। और यहाँ पर देखिए transfer for near by iPhone, इसको अगर आप यहाँ पर एक्टिवेट वगैरह करना चाहते हो तो कर सकते हो, बट मैं सेटअप लेटर करूंगा, अभी मुझे कुछ भी नहीं करना है। सीरी को यहाँ पर एक्टिवेट करना है तो यहाँ पर एक्टिवेट कर सकते हो कुछ इस तरीके से। कंटिन्यू अगर करते हैं, hey Siri how is the weather, देखिए ये जो है हो गया। Hey Siri send a message हो गया। तो कुछ इस तरीके से आपको जो है सब कुछ करके सेटअप कर लेना है, कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद अब यहाँ पर जो है आपको रिकॉर्ड वगैरह ये सब जो है अलाउ वगैरह देना है, तो आप यहाँ पर जो है पढ़ लीजिएगा अपने अकॉर्डिंग, जो आपको अलाउ देना उस हिसाब से आप अलाउ दीजिएगा, अगर नहीं तो यहाँ पर नॉट नाउ कर दीजिएगा। स्क्रीन टाइम यहाँ पर जो है आप जो है चेक करना चाहते हो तो ये सेटअप लेटर, या फिर अभी करना चाहते हो तो सेटअप अभी कर सकते हो। यहाँ पर जो है सेटअप करना है कंटिन्यू पे, और ये जो है सब कुछ आपका जो है सेटअप करने लग जाएगा। यहाँ पर जो है शेयर Apple ID वगैरह यहाँ पर जो है आप कर सकते हो, डोंट शेयर करना है डोंट शेयर पे क्लिक कर सकते हो। अब आपको यहाँ पर जो है तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, आपको लाइट थीम जाना है, डार्क थीम जाना है या फिर यहाँ पर ऑटो रखना है। तो डार्क थीम यहाँ पर जो है कूल दिखता है, जैसे कि देख पाएंगे। लाइट यहाँ पर जो है कुछ इस तरह का दिखता है, डार्क कूल है। ऑटो पे यहाँ पर जो है दिन रहेगा तो लाइट रहेगा और रात होते ही जो है डार्क हो जाएगा। तो ये टाइम के हिसाब से होता है। तो मैं डार्क थीम जो है प्रेफर करता हूँ। उसके बाद कंटिन्यू, और यहाँ पर जो इमरजेंसी ओएस वगैरह ये सब है तो आप चाहो तो कंटिन्यू कर सकते हो। ये जो है आपका इमरजेंसी सैटेलाइट्स वगैरह। और ये देखिए वेलकम टू आईफोन, यहाँ पर जो है सेटअप हमारा कंप्लीट हो गया है। अब स्वाइप अप करते ही यहाँ पर जो है हम आ चुके आईफोन के गैलरी सेक्शन में। जैसे कि देख पाएंगे ये जो है आपका कुछ इस तरीके का दिखेगा। तो सेटअप करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का जो है देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर जो है सेटिंग्स पे आते हैं। सेटिंग्स पे आने के बाद यहाँ पर देखिए जो है आपको आपका जो है आईडी देखने को मिल जाता है। ये सारे जो आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, ये देख पाएंगे सारे ऑप्शंस वगैरह है। और यहाँ पर जो है अगर हम आ जाते हैं बैटरी पे और यहाँ पर बैटरी हेल्थ की बात करें तो अभी आप देखो यहाँ पर जो है हंड्रेड परसेंट है और साइकिल काउंट यहाँ पर जीरो है। और मैन्युफैक्चरिंग डेट यहाँ पर जो है जून 2024 का है और फर्स्ट यूज सितंबर 2024 है। देख पाएंगे यहाँ पर सब कुछ लिख दिया गया है। और बॉक्स के ऊपर भी अगर देखो तो यहाँ पर जो है मैन्युफैक्चरिंग डेट जो है जून 2024 का है। तो यानी कि यहाँ पर जो है एकदम जेन्युइन है ये। और बैटरी परसेंटेज वगैरह यहाँ से जो आप एनेबल कर सकते हो। अब यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको बैटरी परसेंटेज भी शो करेगा अगर आपको बैटरी परसेंटेज जो है शो करना है। बाकी यार यहाँ पर जो है आपको नॉच तो इस तरीके का देखने को मिलता है, डायनेमिक आइलैंड बोलते हैं। यहाँ पर जो है आपको मैसेज, म्यूजिक इन सब में जो है देखने को मिलता ही है। और काफी सारे आप जो है फूड ऐप वगैरह जो है यहाँ पर सारे डेट वगैरह दिखाता रहेगा। बाकी यहाँ पर जो है सेटिंग्स पे और भी चीज देख लेते हैं। जनरल में आते हैं तो जनरल में यहाँ पर अबाउट सेक्शन में आते हैं। तो अभी यहाँ पर iOS वर्जन जो है 17.5.1 है, यहाँ पर जो है देख पाएंगे। इसको जो है अपडेट करना पड़ेगा। और वारंटी भी यहाँ पर जो है आपको शो कर देता है। आप देखिए जैसे कि आज मेरा यहाँ पर एक्टिवेट हुआ है, देख पाएंगे एक्सपायर यहाँ पर जो है twenty seven nine दो हजार पच्चीस, दो हजार चौबीस में मेरा जो है वारंटी हुआ है और यहाँ पर 2025 में मेरा जो है वारंटी खत्म हो जाएगा। और सॉफ्टवेयर अपडेट में अगर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख पाएंगे, थोड़ा चेक करेगा, मुझे लगता है सॉफ्टवेयर आ गया है। तो ये देख पाएंगे दो सॉफ्टवेयर अपडेट आया हुआ है, एक जो है 17.7 और दूसरा यहाँ पर जो है iOS 18 आया हुआ है। और मैं एक चीज बोलूंगा, हमेशा आपको जो है पहले जो सॉफ्टवेयर अपडेट आएगा उसको करना है, ना कि डायरेक्ट यहाँ पर iOS 18 में जंप करना है। अगर आप डायरेक्ट iOS 18 में जंप करते हो ना तो हो सकता है आपके डिवाइस में इशू आ जाए, क्योंकि ये अगर आप जो है करते हो तो यहाँ पर जो है सिक्योरिटी वगैरह फिक्स होगा, उसके बाद यहाँ पर आपके फोन में जो भी प्रॉब्लम वगैरह रहेगा उसको फिक्स किया जाएगा, तब जाकर यहाँ पर जो है आप iOS 18 को करोगे तो आपको ग्रीन लाइन इशू या फिर यहाँ पर जो है डिस्प्ले इशू, ये सारे प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगा। क्योंकि मेरे पास ऑब्वियसली जो है iPhone 12 है और मैं जो है उसमें उसी तरह के प्रोसेस जो है यहाँ पर करते आ रहा हूँ, इस वजह से जो है अभी तक उसमें कोई भी इशू नहीं आया, जबकि iPhone 12 में से काफी लोगों का, iPhone 13 में काफी लोगों का जो है इशू आया था। तो आपको ऑब्वियसली यहाँ पर जो है पहले जो अपडेट आएगा उसको जो है कंप्लीट करना है, फिर सेकंड अपडेट को कंप्लीट करना है, जिससे यहाँ पर आपका जो है सेफ रहेगा। और मैं इसको अपडेट करने के बाद जो है आपको सिंपली जो है फीचर और टिप्स एंड ट्रिक्स वीडियो ला कर दूंगा। फिलहाल यहाँ पर जो है ये देख पा रहे कुछ इस तरीके का है और मैं ऐप स्टोर भी आपको दिखा देता हूँ। जो ये जो है मुझे जेन्युइन मिला है, ऐप स्टोर में एंट्री लेते ही ये देख पाएंगे। यहाँ पर अलाउ वंस कर सकते हो या फिर हमेशा के लिए अलाउ दे सकते हो। तो ये देख पाएंगे ये एप्पल का जो है स्टोर है, जहां पर जो है बीजीएमआई, पोकेमॉन गो, तो ये सब मुझे जो है इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पर जो है मैं इंस्टॉल करूंगा और आपको जो है पासवर्ड देकर उसके बाद ही आप जो है कुछ भी ऐप स्टोर से डाउनलोड कर पाओगे। ये चीज इसका काफी बढ़िया है, मैं पासवर्ड दे देता हूँ फटाफट से। तो एप्पल हमेशा सिक्योरिटी के मामले में जाना जाता है, इस वजह से आपको जो है पासवर्ड वगैरह देना है तभी जाकर आप यहाँ पर जो है कर पाओगे एक्सेस वगैरह। अब यहाँ पर जो है अकाउंट को आपको जो है वेरीफाई करवाना है Apple ID में। तो ये देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो है आपको टर्म्स एंड कंडीशन वगैरह जो है एग्री कर लेना है। एग्री करने के बाद यहाँ पर जो है नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पर जो है यूपीआई आईडी, नेट बैंकिंग जो भी आप देना चाहते हो, यहाँ पर जो है बिल्डिंग वगैरह, अपना एड्रेस वगैरह जो है फिलअप करना है, ये सब आप जो है फिलअप कर लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट कीजिएगा, तब जाकर यहाँ पर जो है आपका सब कुछ जो होगा। तो मैं इसे फटाफट से फिलअप कर लेता हूँ। तो अब जाकर यहाँ पर जो है आपका एप्पल अकाउंट कंप्लीट हो जाता है। जैसे ही आप जो है सब कुछ फिलअप कर देते हो, अब जो है आप कुछ भी जो है इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पर जो है कोई भी इशू नहीं होगा, बस आपको जो है हर बार यहाँ पर जो है पासवर्ड देना पड़ेगा। तो इतना तगड़ा है एप्पल का जो है सिक्योरिटी सिस्टम, इससे ही आपको जो है पता लग जाता है। तो इस वजह से यहाँ पर जो है बोला जाता है जो एप्पल का जो सिक्योरिटी सिस्टम है वो जो है काफ़ी जो है यहाँ पर तगड़ा होता है। अब यहाँ पर देखो जो है फिर से इसने जो है ईमेल आईडी को वेरिफिकेशन करने के लिए जो है री वेरिफिकेशन ईमेल आईडी किया, क्योंकि ऑब्वियसली यहाँ पर जो है हमेशा से जो है वेरिफिकेशन वगैरह जो है सही करना चाहिए, वरना यहाँ पर जो है कोई भी गड़बड़ वगैरह होता है तो एप्पल यहाँ पर जो है जिम्मेदारी नहीं लेता है। तो इस वजह से जो है एप्पल इतना सिक्योर है। बाकी यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके का इंटरफेस वगैरह है। आईओएस यहाँ पर जो अपडेट करने के बाद इसका इंटरफेस जो है चेंज हो जाएगा। सो गाइज ये था आईफोन सेटअप टूर। होपफुली आपको जो है पता चल गया होगा आईफोन को जो है कैसे सेटअप करना है, कैसे आपको जो है Apple ID क्रिएट करना है, डिटेल में मैंने वीडियो बनाया है, पसंद आया तो लाइक कीजिएगा। बाकी जो है आईफोन से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस वगैरह आएंगे, इसमें जो भी अपडेट वगैरह iOS 18 का है उसके फीचर वीडियो आ जाएंगे, साथ साथ चार्जिंग टेस्ट वीडियो, बहुत सारे वीडियोस आएंगे। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कीजिएगा। बाकी मिलते हैं आपके साथ नए वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और मेरी Rj Technical के साथ।